तो गाइस वैंनोफ रेसिंग के इस एपीसोड में आपका स्वगत है तो गाइस आज की उड़ो में बात करने वाले तो गाइस शो की शुरू करते हैं और डैनियल ब्रेंड को रिंग में आने को कहते हैं इसके बाद डैनियल ब्रेंड आते हैं वह साफ कर देते हैं जैश्टायल से कि क्राउन जोल में नहीं अभी मैं आज ही अपना टाइटल डिफेंड करूंगा इसके बाद शेयन पिकमैन आते हैं और वह मैच का स्मैक डॉन में क्राउन जोल से पहले ही एलान कर देते हैं इसके बाद हमें इन दोनों को डॉब डॉब्ली चैम्शिप के लिए मैच देख क्राइप्टन बनाना चाहती है वुमिन्स टिम कर स्मैक डॉन के शालेट इंकार कर देती है लेकिन पेज हैं कहती है तुम एक बार और सोच ना इसके बाद हमें तब बीग ईवसे सेजारों के ट्रिकोट्रेट स्ट्रीट फैट देखने को मिलते काफी अच्छी ट्रिकोट् कर देखने को मिलते हैं कि कहती है मैं जीद गई मैंने केंडो स्टिक से लेकर हर चीज को माद दी मैं लास्ट मूमेंग स्टेंडिंग रही मैं एक में इविट मूमन हूँ मैंने शारलेट को हराका साफ कर दे कि मैं कोन होट क्या कर सकती हूँ अब अगला कदम क्या होगा मेर अग्हला कदम रौंडारा।जी में स さवाइबर सीरीस में उनके खिलाफ लड़ने वाली था तो प्रत लोग जानओर कर दूए इसके भाइब सिंपल डॉप अठैज्टस, मेच्छिंटि, स्वाइबर कर दोड़न जानमुच ये स्टोरी लाइन करी क्योंकि जोंच ना की तरह डैनियर ब्रैंड भी क्राउजुएल साउधी अरे बिन नहीं जाना चाहते तो में भी डॉप डॉप नी ने जानमुच कि ऐसे स्टोरी लाइन बठाई कि डैनियर ब्रैंड इंजर हो चुके हैं और उन्हें कोई मिला नहीं होगा एजे स्टैल से लड़वाने के लिए तो उन्हेंने समयों जो को नाम आगे कर दिया कि अब इन दोनों का मैच है फाइनली अब हमें क्राउजुएल में डॉप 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 के लिए जो कि हम पहले भी काफी बार ये म स्टेडियो की होती है तो आपको वीडियो पसंद आते तो आप इस इंट्रेस्टे अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरू कर दीजिए थाइंग्यों